हेलो नमस्कार, मैं Roshan Khan the Ink News से एक बार फिर आपके सामने हाजिर हूँ। मैं इस वक्त जिस जगह पे बैठा हूँ उसकी काफ़ी चर्चा पिछले दस दिनों से चल रही है। आपने देखा होगा, सुना होगा, काफ़ी कुछ जाना भी होगा, लेकिन मैं इस वक्त मौजूद हूँ दिवंगत खुशी मिश्रा के घर पे। उनका घर प्रयागराज के शहर पश्चिमी में करेली थाना अंतर्गत एक छोटा सा गांव है करेंहदा। हम यहाँ पहुँचे हैं और मेरे बगल में बैठे हुए हैं मुकेश मिश्रा जी, उस खुशी मिश्रा के पिताजी, जिन्होंने बहुत कष्ट झेला, काफ़ी परेशान हुए दो चीज़ों के बीच में। एक इनकी गलती ये थी कि ये गरीब हैं, दूसरा बेटी के बाप हैं। हमने उनसे बात की, पूरी हालचाल ली। मेरे पिछले वीडियो में भी मैंने एक समाचार दिखाया था, लेकिन आज मैं जब इनसे मिला तो बहुत सी चीज़ें पता चली। उसमें एक बहुत ही अमानवीय चीज़ जो सामने आई वो ये कि जब खुशी मिश्रा को ये दोबारा वहाँ लेकर गए थे, ढाई घंटे तक वो बच्ची ज़िंदा थी और दरवाजे पे, यानी यूनाइटेड मेडिसिटी के दरवाजे पे उस बच्ची ने अपना दम तोड़ दिया था, सिर्फ इसलिए कि उसको सही इलाज नहीं मिला। हो सकता है अगर इलाज मिला होता तो आज खुशी मिश्रा अपने माँ बाप के साथ अपने घर में होती है। मुकेश जी, इस चीज़ को थोड़ा सा बताइए, जिस दिन आप मेडिकल चिल्ड्रन हॉस्पिटल से वापस आए और रात में यहाँ आए, आप बता रहे थे, फिर इसके बाद जब मेडिसिटी गए हैं तो क्या हुआ वो थोड़ा सा आप बताइए।
जी। जी जी। हम वहाँ जब पहुँचे, जब हम लोगों ने वहाँ पहुँचा तो अंदर से ताला बंद कर दिया गया था, प्लस ढेर सारे प्रशासन भी वहाँ थे।
हम्म, हम्म,
तो हम हम लोगों ने प्रशासन से यही कहा कि साहब हमारे बच्ची को जल्दी से जल्दी अंदर ले जी, मतलब अंदर हम ले लेके चले जाएं, बच्ची का हमारा इलाज चालू हो जावे।
हम्म,
तो उन लोगों ने हमको अंदर लेके नहीं गए, अंदर लेके नहीं गए।
हम्म।
बच्ची हमारा, बच्ची हमारी कम दस बजे हम वहाँ पहुँच गए थे, कम नहीं नहीं सुबह।
रात में? अच्छा, सुबह आप पाँच तारीख को सुबह पाँच बजे वहाँ पहुँच गए थे।
सुबह। हाँ जी।
और हाँ, पाँच
दस बजे दस बजे पाँच बजे नहीं दस बजे।
सुबह।
तारीख को सुबह दस बजे आप वहाँ पहुँच गए थे।
जी। जी।
गेट पे ही आपको रोक दिया गया था।
जी सर, जी सर।
आप मिन्नतें कर रहे थे, अंदर नहीं जाने दिया जा रहा था।
अंदर नहीं जाने दिया जा रहा था और दरोगा साहब भी वहाँ थे, प्रशासन भी थी, एसओ भी थे, फिर भी हमारी बच्ची अंदर नहीं जाने पाई। कम से कम दस बजे से साढ़े बारह बजे तक हमारी बच्ची जीवित थी, फिर बच्ची ने जाके वहाँ दम तोड़ा।
तड़पते तड़पते।
तड़पते तड़पते बच्ची की हमारी जान चली गई।
अच्छा, जब आप ले गए बच्ची को, गेट पे रोका गया तो आपसे कहा क्या गया, क्यों नहीं जाने दे रहे हैं, कोई जवाब दिया उन लोगों ने?
उन लोगों ने कोई जवाब नहीं दिया, अंदर से ताला बंद किया था। एक दरोगा और प्लस लल्लन जी हैं डाही के, लल्लन पटेल, और हमारे कुलदीप भाई, कुलदीप छोटा भाई वो सामने बैठे हुए हैं आपके, और विवेक श्रीवास्तव, ये चार लोग वहाँ गए। चार लोग गए, दो घंटा वहाँ घूमे टहले, लेकिन डॉक्टर मिलने के लिए नहीं आया। तब तक तब तक में बच्ची की यहाँ जान चली गई हमारी।
सबसे अमानवीकृत ये था इस हॉस्पिटल का कि बच्ची को ये गेट पर ढाई घंटे तक लेकर बैठे रहे, मिन्नतें करते रहे। इनके साथ इनके दो कजिन्स थे, वो बेचारे हॉस्पिटल के अंदर जाके डॉक्टर्स को ढूंढ रहे थे। बहुत बड़े धन पशु का हॉस्पिटल है, अगर आप पैदल घूमें तो शायद चार पाँच घंटे लग जाएंगे पूरा अस्पताल घूमने में। ऐसी जगह पर ऐसा काम हुआ कि पूरी मानवता संसार हो गई। इसके ज़िम्मेदार हम और आप भी हैं। इन्होंने बताया कि कल हम एक बहुत बड़ा प्रदर्शन भी वहाँ करेंगे, शांतिपूर्वक होगा, क्योंकि इनका ये भी कहना था कि भाई हम नहीं चाहते कि जो मेरी बेटी के साथ हुआ है किसी और बच्ची के साथ हो। एक चीज़ और मैं पूछना चाहता हूँ मुकेश भाई, अ, जब दूसरा ऑपरेशन हुआ था और बच्ची को फिर भी प्रॉब्लम थी, तो इन्होंने क्या कह के आपको यहाँ से भेजा था?
जी। जी। हमसे बोला गया कि वो जो डायरेक्टर हैं अंकित गुप्ता ने बोला कि डायरेक्टर और गुलाटी बोल रहे हैं कि आप पाँच लाख जमा करिए तब बच्ची का हम ढंग से इलाज कर पाएंगे। हमने बोला सर हमारे पास अभी पैसा नहीं है, आपको दो दिन के अंदर में हम पाँच लाख रुपए ला के जमा कर देंगे। उसने हमारी इतनी इतना बेकार इंसान है वो, उसने हमारी कोई बात नहीं सुनी और हमको वहाँ से बाहर लिखार फेंका।
मतलब आप पाँच लाख रुपए देने के लिए तैयार थे, आपने दो दिन का समय मांगा था, उसके बाद भी इन्होंने इनकार कर दिया और बच्चे को आपसे कहा कि लेकर जाइए यहाँ से।
जी। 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 और दोबारा जब ऑपरेशन किया इसने अंदर से टाँका भी बच्ची का हमारे नहीं लगा था।
ये वीडियो काफ़ी वायरल है जिसमें आपने देखा होगा कि मुकेश मिश्रा जी अपनी बच्ची को हॉस्पिटल के प्रीमाइसिस में लेकर बैठे हैं और बच्ची का पेट खुलवा कर भी देख रहे हैं, वहाँ पे एक भी टाका नहीं था। ये कौन सी रेमेडी है मेरी समझ में नहीं आई। अगर कोई चिकित्सा जगत का इस मामले में कोई टिप्पणी करना चाहे तो ज़रूर करे कि ऑपरेशन के बाद टाँका कब नहीं लगाया जाता है। ये चीज़ बहुत बड़ा सवाल है हमारे लिए, आपके लिए, समाज के लिए। जरा भी इंसानियत जिंदा है, कल दस बजे यूनाइटेड मेडिसिटी पे धरना है इस गरीब परिवार के साथ। आप लोग खड़े हों शांतिपूर्वक, ताकि दोबारा ऐसी कोई घटना ना हो। धन्यवाद। Roshan Khan, the Ink News से।